तो गाइस आज का हमारा टॉपिक है instagram ki purani id login किस तरह से कर सकते हैं, वो भी बिना password के। अगर आपने इंस्टाग्राम पे कोई भी पुरानी आईडी बनाई थी पहले कभी और अभी आपका आपको जो है उसका password याद नहीं है, तो आप उसे किस तरह से जो है login कर सकते हैं। तो गाइस उस अकाउंट का आपको यूज़र नेम तो पता होगा, आप इंस्टाग्राम पे उस अकाउंट को देखते होंगे, सोचते होंगे भाई ये मेरा पुराना अकाउंट था, पर आप उसे login नहीं कर पा रहे, आपको password भी याद नहीं है, बस आपको यूज़र नेम तो पता होगा, आपने इंस्टाग्राम पे देखा होगा उस अकाउंट को, या आप उसे सर्च करके आपको क्या करना है, उसका यूज़र नेम आपको पता कर लेना है। आपको पता होगा अगर आपको वो पुराना अकाउंट जो है दिख रहा है इंस्टाग्राम पे, तो आपको वहाँ पे यूज़र नेम दिखता है, आपको पता होगा यूज़र नेम। तो अब आपको क्या करना है, आपको सिर्फ यूज़र नेम पता होना चाहिए अपने पुराने अकाउंट का। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। जैसे आप इंस्टाग्राम को ओपन करेंगे तो सबसे पहले ना यहाँ पे आपको एक कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा फॉरगेट password, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको उस इंस्टाग्राम अकाउंट का यूज़र नेम डाल देना है। तो मैं डाल देता हूँ यूज़र नेम। तो यूज़र नेम डालने के बाद आपको सिंपल आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जिसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे आपसे यहाँ पे password पूछा जाएगा। तो यही हमारा अकाउंट है, पुराना अकाउंट, पर मुझे इस अकाउंट का password बिल्कुल भी नहीं पता है। तो आपको सिंपल फॉरगेट password पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, ईमेल का और नो लॉन्गर एक्सेस। तो यहाँ पे ना कई सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो अगर आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर लिंक होगा तो वो भी आपको दिखेगा और ईमेल लिंक होगी तो आपको ईमेल भी दिखेगी। तो यहाँ पे मेरी ईमेल लिंक है तो मैं ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, अगर आपका मोबाइल नंबर दिखता है तो आपको मोबाइल नंबर सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने ईमेल सेलेक्ट कर ली। उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे उसके बाद अगर आपने मोबाइल नंबर सेलेक्ट किया होगा तो आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। अगर आपने ईमेल सेलेक्ट की होगी तो आपके ईमेल पे ओटीपी आएगा। तो गाइज फाइनली कोड जो है आ चुका है। तो आपको क्या करना है, आपको इस कोड को सिंपल कॉपी करना है और कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इस कोड को एंटर करने के बाद आपको सिंपल कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। जिसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे तो होगा क्या कि आपका जो अकाउंट है यहाँ पे आपको password सेट करने का ऑप्शन देखने को मिल सकता है, वरना आपका जो अकाउंट है वो डायरेक्टली login भी हो सकता है। तो गाइस देख सकते हैं मेरा जो अकाउंट है वो डायरेक्टली login हो गया है। अगर आपका अकाउंट डायरेक्टली login नहीं होता है तो वहाँ पे आपको password सेट करने का ऑप्शन देखने को मिल सकता है। तो गाइस देख सकते हैं मेरे पास ऑप्शन आ चुका है, पता नहीं क्या हो रहा है। अभी मैंने उस पर क्लिक किया तो मेरा अकाउंट login हो गया। अब मुझे password सेट करने का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो ये आपको पहले भी देखने को मिल सकता है, पता नहीं <laughs> एक बार मुझे आ गया अकाउंट login करके शो कर दिया, उसके बाद ये प्रॉम्प्ट आ गया। तो कुछ भी होता है आपको ये पहले ही देखने को मिल सकता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो भी password सेट करना है वो आपको password सेट कर देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो नया password आपने सेट किया है वो आपका सेट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से जो है आप अपने पुराने इंस्टाग्राम अकाउंट को विदाउट password जो है login कर सकते हैं। तो I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आया होगा।